Hello students, welcome to grade booster maths classes, स्वागत आपका grade booster maths classes में आज इस video lecture में हम आपके लिए quadratic equation chapter से question लेकर आए है जो कि board पर लिखा हुआ है, काफे important concept है चलिए देखते हैं क्या है Find the value of k if quadratic equation 4x square minus 3 kx plus 1 equal to 0 has real roots हमें एक quadratic equation given है, जो कि है 4x square minus 3 kx plus 1 equal to 0 इस quadratic equation के जो roots हैं, वो real है ठीक है, यहाँ पर यह नहीं कहा है कि equal है जादतर question ऐसे होते हैं कि roots जो हैं, वो real and equal होते हैं यहाँ पर हमसे कहा है roots जो हैं, वो real है तो हमें find out करना है कि इस k की value क्या होगी तो इसके लिए हमें पता है कि जब भी किसी quadratic equation के roots real होते हैं तो किस case में होते हैं, डी जो है, वो अगर 0 से बड़ा या 0 के equal हो यानि discriminant जो है इस equation का, अगर वो 0 के equal या 0 से बड़ा है उससे greater है, तो ही उस equation के roots जो हैं, वो real होते हैं अगर डी exactly 0 के equal है, तो roots equal हो जाते हैं और अगर डी जो 0 से बड़ा चला जाता है, तो real and distinct roots होते हैं तो हम यहाँ पर इसका discriminant जो है greater than equal to 0 के लिए solve करेंगी तो डी की जो value होते हैं, हमारे पास आते है, b square minus 4ac greater than equal to 0 अब इसमें b है minus 3 के, इसका square minus 4, a है यहाँ पर 4 और c है 1 greater than equal to 0 अब यह अपने पास बन जाएगा, 9 k square minus 16 greater than equal to 0 अब 9 k square को यहीं रखिए, greater than equal to minus 16 उधर जाकर plus 16 हो जाएगा अब अगर हमसे पूछा होता कि real or equal roots हैं, तो यहाँ equal to का symbol होता हो और हम k की value find out कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पर inequality है, equation नहीं है greater than equal to का symbol है, यानि कि 9 k square की value है, वो 16 से बड़ी भी हो सकती है और इसके equal भी हो सकती है, तो अब ऐसी situation में आपको क्या करना है आप put कर लेंगे, put 9 k square equal to 16, यानि कि हमने अब अलग से लिखा है हमने assume कर लिया कि यह जो है, इसके exact equal है, हालांकि हमें inequality given है 9 k square की value 16 से larger या उसके equal हो सकती है, बट हमने assume कर लिया कि यह इसके equal हमने put कर लिया, ठीक है, अब यहां से हम k की value निकालेंगे k square equal to 16 upon 9, k हमारे पास आजाएगा plus minus 4 upon 3, दौनों तरफ square root करने पर अब आपको क्या करना है, एक number line ड्रा करनी है, ऐसे एक straight number line हम ड्रा करेंगे बीच में 0 put कर लें, और इधर positive value इधर negative value होती है, तो यहां पर k की आजाए simplify करते time, तो अलग case होगा, और greater than equal to जो हमारे पास अभी है, इसमें अलग situation है, जब greater than equal to symbol है, तो हमारे पास जो values है, वो इस range से इधर होगी, और इस range से इधर, जो दो value हमारे पास आई है, k की, k दे रखा हो, m दे रखा हो, कुछ भी alphabetical letter हो, उसकी value इस से लेकर कर सकते हैं, k की value, या तो equal है, और या फिर छोटी है, minus 4 by 3, k is less than equal to minus 4 by 3, k की value अगर आप minus 4 by 3 put करते हैं, तो real roots होगी, और इस से smaller put करते हैं, तो भी real roots होगी, और दूसरी situation है, k greater than equal to 4 by 3, 4 by 3 हो सकता है, और 4 by 3 से बड़ा हो सकता है, अगर minus 4 by 3 या plus 4 by 3 है, तो roots equal होगी, अगर इधर वाली कोई value लेते हैं, और इधर वाली लेते हैं, तो roots जो हैं, वो unequal होगी, यानि distinct होगी, तो ये था आद का question, उम्मिध आपको अच्छी तरह से समझ में आया है, अगर आपको वीडियो अच्छे लगी है, आपके लिए helpful रही है, तो like, share, comment जरूर कीजेगा, और ऐसे वीडियो लगातार देखते रहने के लिए चंद सब्सक्राइब करना न भोलें, thank you very much and have a nice day.